एक वक्त ऐसा था जब Modi लहर ने पूरे विपक्ष को अकेले खदेड़ दिया था। इतना ही नहीं, विपक्ष के गढ़ में Modi लहर के सैलाब ने विपक्ष के तमाम मंसूबों को बहा दिया। लेकिन कहते हैं ना, वक्त बलवान होता है। ये वक्त की ही बात है कि हिमाचल और गुजरात चुनाव एक साथ पड़े। अब Modi लहर धीमी पड़ गई या पार्टी के दूसरे प्यादे कमजोर पड़ गए कि गुजरात हाथ आया तो हिमाचल फिसल गया। नमस्कार, aaj ki khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। हिमाचल प्रदेश के जो नतीजे सामने आए उसने ये साबित कर दिया कि समय के साथ हवा बदल जाती है। हिमाचल प्रदेश के नतीजे सामने आते ही BJP की बेबसी भी सामने आ गई। BJP के लिए Modi फेस कितना अहम है, इस बात से पता चला कि BJP और Modi का फोकस क्या गुजरात की तरफ हुआ, हिमाचल में कमल नहीं खिल पाया। चुनाव तो हिमाचल में कांग्रेस ने जीता, लेकिन बेबसी का आलम यह था कि BJP के केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर अपना गढ़ तक नहीं बचा सके, जिसके बाद विपक्षियों को भाजपा पर निशाना साधने का मौका मिल गया। अनुराग ठाकुर की हार के बाद आप विधायक नरेश बालियान ने 2020 में दिल्ली में दिए गोली मारो भाषण का जिक्र करते हुए कहा कि BJP की लहर ऐसी है कि एक केंद्रीय मंत्री अपना बूथ भी नहीं बचा सके। अनुराग ठाकुर के गृह क्षेत्र हमीरपुर में आने वाली सभी 5 सीटों पर भाजपा के उम्मीदवार चुनाव हार गए, जिस पर कांग्रेस भी चुटकी लेने से पीछे नहीं रही और अनुराग ठाकुर पर जमकर निशाना साधा। कांग्रेस के गौरव पांधी ने कहा कि जब PM Modi ने प्रचार किया तो कांग्रेस ने सभी सीटों पर जीत हासिल की और पार्टी के कई जिलों में BJP का सफाया कर दिया। केंद्रीय मंत्री गोली मारो वाला बयान अनुराग ठाकुर के गृह जिले हमीरपुर में भाजपा को 0 अंक मिला। आपको बता दें, अनुराग ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश में बड़े पैमाने पर प्रचार किया। उन्होंने अपने पिता प्रेम कुमार धूमल के राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में किए गए कामों को भी जनता के सामने रखा। परिणाम सामने आने के बाद अनुराग ठाकुर ने कहा, मैं हिमाचल की जनता के जनादेश को स्वीकार करता हूं। हिमाचल प्रदेश में भाजपा को मिले जनादेश का हम पूरा सम्मान करते हैं। इसके साथ ही अनुराग ठाकुर ने कहा, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के नेतृत्व में हिमाचल प्रदेश में विकास के नए आयाम स्थापित हुए हैं और हमें उम्मीद है कि नई कांग्रेस सरकार भी हिमाचल के विकास के लिए समर्पित होगी। फिलहाल जो भी हो, हिमाचल जीतने के बाद चित पड़ी कांग्रेस पार्टी में जान आने लगी है। हिमाचल की जीत ने कांग्रेस में आत्मविश्वास को सातवें आसमान पर पहुंचा दिया है। अब देखना दिलचस्प रहेगा कि कांग्रेस का यही जोश 2024 के लोकसभा चुनाव तक बरकरार रहेगा या नहीं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए aaj ki khabar के साथ।